Hi everyone, I am advocate Sapna Kaushik और आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि अगर कोई भी पति पत्नी कोर्ट के बाहर अपनी परंपराओं के अकॉर्डिंग, अपने रीति रिवाज के अनुसार डिवोर्स लेता है तो क्या वो मान्य होता है, क्या उसकी कोई मान्यता होती है? आज हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले एक और इंपॉर्टेंट बात कि अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपको ऐसे ही लीगल अपडेट्स दे सकें। तो अक्सर कुछ लोगों के ये सवाल आते हैं जो शहर के बाहर रहते हैं, छोटे कस्बों में रहते हैं या किसी ऐसी परंपरागत जाति से आते हैं जहाँ पर उनके अलग रीति रिवाज होते हैं, अलग कस्टम्स होते हैं, तो वो ये अक्सर सवाल पूछते हैं कि हमने कोर्ट के बाहर डिवोर्स लिया है, हमने पंचायत से डिवोर्स लिया है, या हमारे यहाँ पर कोई ऐसी परंपरा चलती है जिसमें अलग तरीके से डिवोर्स लिया जाता है, छोड़ा छुट्टी हो जाती है या कुछ ऐसे ही परंपराएँ होती हैं, उसके अनुसार हमने तलाक ले लिया है, तो क्या इसकी कोई मान्यता है? आपको सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के तहत कोई भी हस्बैंड वाइफ सेक्शन 13 के तहत तलाक ले सकता है और ये कोर्ट के थ्रू ही होता है। सबसे पहले जो जनरल तरीका है वो ये है कि अगर आप किसी भी समाज से आते हैं, अगर आपने हिंदू मैरिज एक्ट के तहत शादी की है या स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत शादी की है तो आपको कोर्ट से ही तलाक मिलेगा। अगर आपने हिंदू मैरिज एक्ट के तहत शादी की है तो आपको सेक्शन 13 के तहत तलाक मिलेगा। ये तलाक एक तरफा भी हो सकता है या फिर म्यूचुअल डिवोर्स भी हो सकता है। एक तरफा तलाक वो होता है जहां पर पति या पत्नी में से सिर्फ एक व्यक्ति तलाक के लिए राजी होता है और दूसरा व्यक्ति तलाक देने के लिए तैयार नहीं होता, तो वहां पर दूसरी पार्टी को कुछ ग्राउंड्स पर ही तलाक मिल सकता है, जैसे कि क्रुएलिटी है या फिर हस्बैंड या वाइफ एक दूसरे को छोड़कर जा चुके हैं, सात साल से कोई अता पता नहीं है या पिछले दो सालों से अलग रह रहे हैं, किसी का शादी के बाहर कोई अफेयर चल रहा है, अडल्ट्री का इशू है या रिलीजन कन्वर्ट कर दिया है या कोई बीमारी है, ऐसे कुछ ग्राउंड्स दिए गए हैं उसके तहत डिवोर्स ले सकते हैं, या फिर दोनों पार्टीज म्यूचुअल डिवोर्स ले सकते हैं जहां पर दोनों आपसी सहमति से अलग होते हैं और वो एक साथ नहीं रहना चाहते, वो तलाक ले सकते हैं। ये तलाक होते हैं सेक्शन 13 हिंदू मैरिज एक्ट के तहत। ये एक नॉर्मल प्रोसीजर होता है। इसके बाद आती है बारी कि क्या अगर हम कोर्ट के बाहर सेटलमेंट करके बाहर तलाक लेते हैं तो अक्सर लोग क्या करते हैं कि नोटरी के थ्रू डिवोर्स ले लेते हैं कि हमने अग्रीमेंट कर लिया दोनों हस्बैंड वाइफ ने और हमने नोटराइज करवा लिया अग्रीमेंट कि अब हमारा डिवोर्स हो चुका है, या हमने पेपर तैयार कर लिए, हमने साइन कर दिया और उसको नोटराइज करवा लिया, तो इस तलाक की कोई मान्यता नहीं होती। लेकिन हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन 29 सब सेक्शन 2 में ये कहा गया है कि अगर कोई भी पति पत्नी अपने कस्टम, अपने रीति रिवाज के अनुसार तलाक लेता है और वो तलाक की जो प्रक्रिया है वो पब्लिक पॉलिसी समाज के खिलाफ नहीं है, तो उसकी पूरी मान्यता होती है। ये कहा था सुप्रीम कोर्ट ने गुरदीत सिंह गुरदीत सिंह वर्सेस अंग्रेज कौर के केस में और उसके बाद कई हाई कोर्ट्स ने और सुप्रीम कोर्ट ने कई अलग अलग मामलों में बार बार ये दोहराया कि हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन 29 सबसेक्शन 2 के तहत अगर कोई भी व्यक्ति अपने कस्टम, अपने रीति रिवाजों के अनुसार तलाक ले ले लेता है और वो तलाक देने की जो प्रक्रिया है वो पब्लिक पॉलिसी यानी कि समाज के अगर खिलाफ नहीं है तो उसको मान्यता दी जा सकती है, उसको वो पूरी तरीके से मान्य होता है। जैसे कि कई इलाकों में ऐसा होता है कि जाट समुदाय में खाप पंचायत या गुर्जर समाज में खाप पंचायत के थ्रू तलाक हो जाता है। पंचायत दोनों लोगों की बात सुनती है और अपना फैसला देती है कि भाई दोनों लोग अलग हो जाएं, और ये सदियों से चला आ रहा है, कस्टम है, इसको प्रूव किया जा सकता है कि हमारे समाज में इसी तरीके से तलाक सबके होते हैं और ये पब्लिक पॉलिसी के खिलाफ नहीं है, तो इसको माना जा सकता है। या कई देश के कई हिस्सों में छोड़ा छुटी समाज के बड़े लोग बैठ के डिसाइड करते हैं कि आप लोग आपस में रहने की कोशिश करिए, जब नहीं बनती है बात तो आपसी सहमति से तलाक करवा दिया जाता है। तो जहाँ जहाँ पर ऐसे कस्टम है, रीति रिवाज हैं कि वहाँ पर सदियों से ऐसा चला आ रहा है और लोग उसको मानते हैं, उसको चैलेंज नहीं करते हैं, तो ऐसी चीज़ों को एक्सेप्ट किया जा सकता है। उस प्रक्रिया में अगर आपने तलाक लिया है अपने समाज के रीति रिवाजों के अनुसार तो उसे section 29 subsection 2 Hindu marriage act के तहत मान्यता प्राप्त है। लेकिन अगर आपने सिर्फ नोटरी करवा लिया, आपके यहाँ पर ऐसी समाज में कोई प्रक्रिया नहीं है और आपने खुद आपसी सहमति से तलाक के पेपर बनवाए और उसको नोटराइज करवा लिया, कोई अग्रीमेंट करवा लिया, दो विटनेस के साइन करवा लिया और अब आप ये सोच रहे हैं कि आपका तलाक हो गया, तो उसकी कोई मान्यता नहीं होती। ऐसे केसेस में आपको सेक्शन 13 के तहत हिंदू मैरिज एक्ट में दिए गए कुछ ग्राउंड्स, जो कि मैंने आपको पहले भी बताए हैं, उनके आधार पर तलाक ले सकते हैं या फिर आपसी सहमति से हिंदू मैरिज एक्ट के तहत तलाक ले सकते हैं। तो ये थी पूरी प्रक्रिया कि क्या दूसरे तरीके से कस्टम यानी रीति रिवाजों के अनुसार अगर तलाक लिया तो वो मान्य है, लेकिन नोटराइज अगर आपने करवा लिया है, अग्रीमेंट बनाया, तो उसकी कोई मान्यता नहीं होती। आपको ये वीडियो कैसा लगा और आप किन और मुद्दों पर वीडियोस चाहते हैं, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए।